असलाम अलेकुम और रह्मतुल्लाह और बरकातू इत्याद दून में आप सभी का ख़यर मगदम है कुछ मुकामी ख़बरों पर नजर ललते हैं आज खानापूर में बाशिबन एड्यूकेशन सोसाइटी उर्दू स्कूल की नई अमारत की संगे बनियाद या मिलासी सेट के हातों आमन बेहिए बाशिवन एजूकेशन सोसाइटी तालीमी मेदान में जाना माना नाम है लिहाजा खानापूर में बाशिवन स्कूल के पुरानी अमारत है लिहाजा नई अमारत के कमरों के काम को जल्द अंजाम दिया जाएगा ऐसा बाशिवन स्कूल इंतिजामिया के जिम्मधार जनाब द कर्पोरेशन मामला दिन बदिन संजिदा ही बनता जा रहा है आज साबिक मेरों ने प्रेस मीट की जरीए मोजोदा कार्पोरेशन की कैफियत पर अफसोस जता है और कहा के कार्पोरेशन का अपना वकार गिरता जा रहा है उसका मरतबा गिरता जा रहा है मेयर पर मुकदमा दर्ज करने की वारदात अपसोस ना कह सकते हैं ऐसा भी कहा लएं इस वक्त सामित मेयर श्वाजी सुन्ट कर नाजस सातेरी रमेश कुडची लतीप खान पठान रेनु के लगर मौजूद रहे यक्त बिलगामी वंद महापऊर लागी नाव केलसमाडी दन्त वेदिकेम ले खुद्त 연े ही इसथ्वंदू महापऊर आगलें इवरु आ मानगर पालिक दीड़ मेर वंदु आपन्टी त yayकाव जुचाळे! मिटिंग नडिता अईद्धे एँड़ी अरती दिया अजी इदु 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 काउंसिल है इदेन काउंसिल लुए वे अस्तीर्तों रिया खाध काधे इदेन नावन नोडु वंत इवत एक्समाप पर मिटिंग एजन इनघ सात्य वरू मालोजास्टे करू, लथिपकान पटानरू, मत्षिवाज सुन्करोवरू, रेनू मेडम अवरू, युवर यल्लकुंती एननी विचार माड़ी देवी, इदन वंदे अर्था, एन महानगर पालिकेल्ली, एनु, जन्नर के आवर यदिकार कोट्टी दारे, यावदे पक्सरली यावदे भाश करियरली, यल्लारू नाव वंदे, यावदे बिलगावी नगर दे जन्नर समस्य गलनी इडर्स लिकेने, अली होगती वी वरतागे, राज करना माण लिके अल्लाू, चुनाव मजदिक आते हैं, तो सियासी लीडरों की चहल पहल भी बढ़ने लगती है, इन इसली मर्तबा की तरह जल्द हकूमत जाएगे और इसके लिए डीके शुकुमार ही जिम्मदार होंगे, जल्द डीके शुकुमार साबिक काईद कहलाए जाएंगे, अयसा भी इस वक्त उन्होंने कहा, करगे विरोध रेकला, उनली डीके शुकुमार कम्पणिस होंगे, नाम विरोध माड़ी पक्षिक माड़ी, इवत भारतीय जन्ता पक्षियासी करचेके, केलोव डीके शुकुमार नेयंगेड़ों मातरद रे, नाम इनु अत्रली वंद श्कना, नम्द अत्रली प्वात्र करगे थे, अधू याकान रे, सुला परचारा माड़ी, सुला गयानेटिक ऊड़्तू, सरकार बंद अत्रली यलान रंगतली, कॉंगर्स पक्षियासी करें, अधुन जेन्नर दारित अपस्लिके, सुला परचारा माड़ी, ताम पक्षियेक, येन शुल हेली दल्ल, जन्नर किनर समाज का फैशन शोग पहली मरतबा बिलगान शहर में किया गया इस वक्त काफी ताइदात में अवाम ने भी शिर्कत फर्माई थी फैशन शोग कुमार अगंदर वरनगन मंदीर में रखा गया था किनरों को समाज में अलग नजर यह से देखा जाता है लेकिना समाज के म अब आज के मौजू के तरफ बढ़ते हैं सबसे पहले बात करते हैं केरला में होई बंदमाकी की केरला में इसाई कन्विंशन में तीन सिरियल बंदमाकी हुए जिसमें एक हातूर की मौत हो गए और पचास के करीब शदीज जखमी हुए अब केरला में धमाका हुआ तो संगियों को गोया मानों के लोट्री लग गई और पूरा दिन चीखने लगे के हमास ने केरला में धमाका किया वाज़ा रहे कि कुछ दिन पहले यहां आयू यम्मिल की जानिब से फलस्तिनी अवाम की हमायत में यहां बड़ा इजलास रखा से पहले और भी कुछ वारत आते हुए इस पर भी नज़र डालते हैं आज एक और हिंदु शक्स जिसका नाम नरेंदर कुमार है पाकिस्तान की आया साई के लिए भारत की खुफिया जानकारी पहुंचा रहा था अब इसे हमेशा की तरह हनी ट्रैप की कहानी चस्पा की जा हम दिखानी की कोशिश जरूर करेंगे एक और रिपोर्ट के मुताबिक 2013-2016 तक छ्याजली स्लोगों को पाकिस्तान की जासुसी के जुम में गिरफतार किया गया है 2016-2020 तक के आंकड़े और भी बढ़ चुके हैं और इन खबरों पर चर्चात अफसराये डिबेट करने में बेगारत मीडिया को शर्माती है क्योंकि इनमें अक्सर मुसल्मान नहीं है मजीद ये कि जितने भी हिंदू पकड़े गए या तो फौक से हैं या फिर नेवी से हैं खैर नरेदर कुमार को रस्तान से गिरफतार किया गया दर्मियान में इस वाकी को बताना जरूरी समझा क्योंकि आज ही के दिन असाम के वजीर आला हेमंत विश्व सर्मा ने मुसल्मानों को लेकर एक और नफरती यनकी भड़काओ बयान कह सकते हैं बयान दिया पहले थोड़ा यहां सुन लिजिए फिर बात को आगे बढ़ाते हैं जो शक्स जिम्मदार ओदे पर बैटा है और मुसल्मानों का पांच ही मिनिट में निप्टारा करने के बात करता है मदर्सों को बंद करने के काम को अच्छा काम कहता है आखर ऐसे लोगों पर कारवाई क्यों नहीं की जाती हाल ही में बेलगाम पुलिस कमिशनर की जानिब से सोचल मेडिया पोस्ट पर किसी भी मख़ब को या फिर किसी भी राश्ट पुलिश पर तोहीन अमस पोस्ट अगर कोई अपलोड करता है तो उस पर कारवाई की बात कही गए यकिनन बेलगाम पुलिस का यह वाकई सरानी एकदाम है पर कोई बड़ा शक्स यहां आकर यहां के माहौल को खराब करने की कोशिश करता है तो सुमोटो के तहत उस पर कारवाई क्यों नहीं की जाती है क्योंकि हाली ही न दूरगामाता दोड़ के आकरी दिन पुश्पेंद्र कुलिसरेष्ट को बेलगाम बुलाए गाता है घर जरूरी तोर पर इसलामी दहशतगरदी का जिक्र करने की जुरूत नहीं थी लेकिन नफरती बयान का आदी पुश्पेंद्र कुलिसरेष्ट बेल की जा सकती है बात करते हैं फिर से केरला धमाकी की जैसा लेकर मुल्की सता पर माहूर को तशद्द में तब्दील करने की कोशिश की जा लिए ब्लाष्ट के 20 मिनिट में 20 सुरकिया हमास का केरला करने चल बताय जा रहा था अच्छा वा कि डॉमिनिक मार्टीन ने जिम्यद मार्टीन ने कहा कि यह वाई विटने से किसाईयों का गिरो है इसका पिछले 16 सालों से कारकून रह चुका हूँ छे साल पहले मुझे एसास हुआ कि यह तन्जीम देश विरोधी है और देश मुखालिप सरगर्मियों में मुलग भी से राष्टगान का यहां विरोध किया जाता है यहां तक के फॉज में भी जाने से मना किया जाता है लिहागा इस काम को एनकी धमाके को अंजाम दिया धमाके का सियासी फायदा उठाने की कोशिच भाजपा कर रही है ऐसा भी सीम विजयन ने पता है जाण्ज की जमेदरी है ना इनली है पहले तो यह डूमिनिक म मांटिन को ने इसकी तेकिक होनी चाहिए अब धमांकों को अंजाम देने की तो शहीं लनी के और ऑगिन का लिसे पीछे कौन सथान है क्या इसका नाम मांटिन ही है या सकान ही। क्योंकि इसके पहले भी हमने इस तरह की वार्दाते देखी है नांदेड, जानना, परबनी, केर्णा, मद्यप्रदेश, चन्नाई और भी दिगर जगों पर RSS के कारकुनार को दमाकों के लिए जिम्यदार ठेरा कर हिरासत मिलिया गया था यहां तक और भी फिरका परस्तंजिमों के अफरादों को मुफ्तली फिल्मी माहिरीन और धमाकों के जुर्में पूस्ताज के लिए इन गिर्फतार भी किया गया था नांदेड में नकली नमाजी टोपी ताकि मुसल्मानों पर ये पूरा मामला थोप दिया जाए नकली नमाजी टोपी दाडी तस्वी भी बरा मत की गई थी एक घर में बम बनाने की मश्क जारी थी तब अचानल धमाका वा जिसमें दो अफरादों की मौद भी हुई थी माले गम धमाका भी इसे ही नहज़ पर था तसे एकड़ों लोग मारे गए केरला में ही 22 अपरिल 2020 को बम बनाते वक्त आरेसस का कारकुन जखमी हुआ 31 अगश 2022 की रिपोर्ट के मुताबिक आरेसस का साबिक संग प्रचारक रह चुका यश्वन चिंदे ने आरेसस मुलके मुक्तलिफ शहरों में बम बनाके कैसे करता है और कहां कहां तर्वियत कैंप चलाए जाते हैं इस पर संसनी खेज बयान अदालत के सामने दिया था लिहाज इन तमाम के मद नजर केरला बम दमाके की स्टोरी भी क्योंके केरला स्टोरी काफी मच्छूर है केरला बम दमाके की स्टोरी भी अवाम के सामने आना ज़रूर है क्योंके कोई एक फर्द इससे अंजाम नहीं दे सकता इसका दूसरा पहलो यहीं भी समझने की ज़र ते मुस्लिम कौम आज भी गफलत की मींद में किसी तरह हर मामिले को मुसल्मानों की तरफ मोड़ कर 2024 के चुनाओं में फिर से भाजबा एक्तादार पर आना चाहती है लियाद केरला धमाका भी एक साजिश की तरफ इशारा कर रहा है हमास का केरला कनेक्चन दिखाने की कोशिश संगी मेडिया और आईटी सेल की जानिव से की जा रही है बारत के बदलते हालात और रोज बरोज मुसल्मानों को निशाना बनाने की वारदाते सोचने पर मजबूर जरूर कर देती है पर क्या मुसल्मानों को मुसलिम नेताओं को या दीनी काईदीन को कुछ फरक पढ़ता तो नजर नहीं आ रहा है इतना जरूर है आज का मुज़ू कैसा लगा इस पर जरूर कमेंट करें इत्याद देखने के लिए शकुरिया अल्न हाफीज